नागपुर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से 27 मार्च बुधवार को भाजपा उम्मीदवार नितिन गडकरी ने नामांकन दाखिल किया। नामांकन के पहले उनकी रैली ही बहुत कुछ कह गई। साथ ही खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की उपस्थिति राज्य के राजनीतिक समीकरण को और खास बना गई। नामांकन भरते समय नितिन गडकरी के साथ मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के अलावा उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले व अन्य कई बड़े नेता उपस्थित रहे। स्थानीय नेताओं की भारी उपस्थिति कांग्रेस उम्मीदवार विकास ठाकरे के नामांकन के दौरान भी थी। गुटों में बटे कांग्रेसी एक साथ नजर आए और जीत का दावा भी किया। गडकरी का आत्मविश्वास, हाई जीत का दावा गडकरी ने भी किया है। परिस्थितियां उनके अनुकूल दिख भी रही हैं। कुछ दिन पहले कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नितिन गडकरी ने भरोसा जताया कि इस बार उन्हें पांच लाख से ज्यादा वोटों से सफलता मिलेगी। मुझे पूरे विश्वास से लग रहा है कि निश्चित रूप से मैं इस चुनाव में पांच लाख से ज्यादा वोटों से जीतूंगा। मैंने टनल्स बनाए, एक्सप्रेस हाईवेज बनाए, बड़े-बड़े ब्रिज बनाए, गंगा पर ग्यारह ब्रिज बनाए। जो मैंने कुछ काम किया है उसका श्रेय सभी कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों को है। गडकरी वर्तमान में लोकसभा में चुनाव निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। विकास ठाकरे का अपना दावा वहीं गडकरी के खिलाफ उतारे जाने पर कांग्रेस नेता विकास ठाकरे ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने मुझ पर विश्वास जताया, मैं इसके लिए आभारी हूं। यह सीट वीआईपी नहीं है और चुनाव में कुछ भी चुनौती नहीं है। मतदाता कभी नहीं बताते कि वो किसे वोट देंगे, कौन जीतेगा, ये कभी स्पष्ट नहीं होता। यह चुनाव विचारधाराओं की लड़ाई है और मेरा मानना है कि हर कोई जानता है कि नागपुर किस विचारधारा का समर्थन करेगा। एक को खुद पर, दूसरे को जनता पर भरोसा, मतलब दोनों ही नेता ताल ठोक चुके हैं। एक को खुद पर भरोसा तो दूसरे को साथियों का भरोसा। इस चुनाव को काफी कुछ रोचक बनाने जा रहा है। नागपुर में उन्नीस अप्रैल को वोटिंग होगी। राजनीतिक जानकार मानते हैं कि गडकरी का सर्वधर्म समभाव आचरण और लोगों के बीच आसान पहुंच वाली छवि उनकी लोकप्रियता के ग्राफ को काफी ऊपर पहुंचाती है। तो विकास ठाकरे के साथ राजनीतिक सामाजिक समीकरण है। अच्छी बात यह है कि सारे कांग्रेस गिले शिकवे भुलाकर साथ खड़े नजर आए। अच्छी बात यह है कि अगर सारे नेताओं के कुनबे के समर्थक एक हो जाएं तो चुनाव एक तरफा नहीं होगा, इतना तो तय है। तब गडकरी के दावे की हवा भी निकल सकती है। महिला मतदाताएं अहम होंगी। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में bjp ने नितिन गडकरी को मैदान में उतारा। गडकरी ने कांग्रेस के दिग्गज नेता विलास मुत्तेमवार को दो लाख चौरासी हजार आठ सौ अट्ठाईस वोटों से पराजित किया। गडकरी को पांच लाख सत्तासी हजार सात सौ सड़सठ वोट मिले थे।
2019 के चुनाव bjp ने यहां से एक बार नितिन गडकरी को टिकट दिया और उन्होंने कांग्रेस के उम्मीदवार नानाभाई फाल्गुन राव पटोले को मात देते हुए जीत हासिल की। 2019 लोकसभा चुनाव में मतदाताओं की बात करें तो समय सीट पर कुल एक करोड़ नौ लाख सात हजार सत्तासी मतदाता थे। इसके अलावा सीट पर महिला मतदाताओं की संख्या एक करोड़ छह लाख तीन हजार नौ सौ बत्तीस थी। वहीं कुल मतदाताओं की बात करें तो इनकी संख्या दो करोड़ सोलह लाख एक हजार छियानवे थी। महाराष्ट्र में नागपुर लोकसभा को वीआईपी सीट माना जाता है। इस सीट से गडकरी यदि इस बार जीतते हैं तो यह हैट्रिक लगाएंगे। शुरू से ही कांग्रेस का गढ़ महाराष्ट्र की 48 लोकसभा सीटों में नागपुर लोकसभा सीट उन्नीस सौ इक्यावन में अस्तित्व में आई। उन्नीस सौ इक्यावन में जब देश में पहली बार लोकसभा चुनाव हुए तो इस सीट से कांग्रेस की अनुसुईया काले यहां से पहली बार सांसद बनी। काफी समय तक कांग्रेस के कब्जे में रही हैं। हालांकि उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस के पूर्व नेता माधव श्रीहरि अणे स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में मैदान में उतरे और जीत उन्होंने हासिल हुई, लेकिन इसके बाद फिर से यह सीट कांग्रेस के कब्जे में चली गई। उन्नीस सौ छियानवे के लोकसभा चुनाव में bjp ने सीट पर पहली बार अपना खाता खोला और बनवारी लाल पुरोहित सांसद निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 तक यह सीट एक बार फिर से कांग्रेस के कब्जे में चली गई और विलास मुत्तेमवार लगातार चार बार सांसद चुने गए। लेकिन 2014 के बाद से सियासी समीकरण बदल ही गए। नागपुर का जातीय समीकरण अगर हम नागपुर संसदीय सीट पर नजर डालें तो इनके अंतर्गत छह विधानसभा क्षेत्र आते हैं। इनमें से दो पर कांग्रेस और चार पर bjp का कब्जा है। नागपुर लोकसभा सीट पर करीब 22 लाख मतदाता हैं और यह शहरी सीट है। इस सीट पर एससी और एसटी मतदाता निर्णायक स्थिति में है। नागपुर लोकसभा सीट पर करीब साढ़े चार लाख एससी वोटर हैं, जबकि एसटी वोटर भी दो लाख के करीब हैं। मुसलमान भी यहां पर करीब दो लाख हैं। नागपुर सीट पर करीब साढ़े तीन लाख वोटर मराठी हैं, जबकि ब्राह्मण वोटर भी करीब एक लाख। नंबर जब जनता देगी, यह तो भी इत्तेफाक है कि नागपुर भले ही संघ का गढ़ है, लेकिन यहां पर अभी तक लोकसभा चुनाव में bjp को केवल तीन बार जीत मिली है। पिछले दो लोकसभा चुनाव में भाजपा यहां पर जीत रही है। उसके पहले यहां पर कांग्रेस का राज हुआ करता था। उन्नीस सौ छियानवे के लोकसभा चुनाव में bjp की टिकट पर बनवारी लाल पुरोहित नागपुर से जीते थे। उसके बाद लगातार चार चुनाव में bjp की हार हुई और कांग्रेस को जीत मिली। 2014 के लोक चुनाव में गडकरी ने 18 लाख का सूखा खत्म किया, करीब दो लाख पचास हजार के अंतर से जीत दर्ज की। फिर 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने दो लाख सोलह हजार से अधिक वोटों से जीत हासिल की थी। अब तीसरी पारी के लिए उन्होंने इस आंकड़े को खुद दोगुना कर दिया है। देखना होगा कि जनता उन्हें कितना अंक देती है।